आज हम क्या स्टार्ट करेंगे यूनिट फिफ्ट स्टार्ट करेंगे ठीक है ना आपकी यूनिट फोर तक हो चुका है ना कॉर्ट यूनिट फोर तक हो चुका है ठीके बारे में कि हैं है ना इस फिजिक थे हो फिइट फिजिव होटे हैं एक निशीनल ही पह्ता है ऊसेट हैं वह ठीके कैसे हम उस चीज़, हम में डिजीज हुआ है, बिमारी हुए है, कोई रोग हुआ है, उसको हम कैसे प्रिवेंट करें, यह सब किस में था आपका, concept of health में, फिर second आपने, यह आपको किस ने पढ़ा था, Ankeetha मैं ने, ठीक है, next मैंने आपके start कराया था, nutrition and health, nutrition और health क्या होती है, क्या उसके classification होते है, requirements क्या होती है, क्या उसकी जरूरते होती है, क्या अगर हमारे अंदर proteins, vitamins, minerals, इनकी अगर कमी हो जाए, और हमें अगर इनकी deficiency से क्या हो जाए, को disease हो जाए, तो उनके क्या क्या treatment होते है, क्या उसकी prevention होती है, ठीक है, यह समय ना आपको nutrition and health में पढ़ाया था, ठीक है, उसके बाद third unit थी, आपकी demography and family planning, demography क्या होती है, कैसे हम family को plan करते हैं, क्या क्या उसके methods होते हैं, ठीक है, मैंने बताया था, आपको methods demographic क्या होती है, क्या मतलब कि study of population, ठीक है, उसके बाद fertility क्या होती है, contraceptive methods क्या होती है, ठीक है, behavioral moods कैसे होने चाहिए, natural family planning क्या होती है, यह समय ना आपको किसम पताया था, demography में, फिर आपका था, first aid, क्या उसके, first aid treatment होते हैं, emergency, treatment हम शोक अगर हो जाए, तो हम emergency treatment क्या देंगे, snack bite कर जाए, या buns कहीं से चल जाए, कोई जहर क्या खा ले, जहर खा ले, तो हम उसमें क्या करेंगे, ठीक है, यह समय ने उसके emergency treatment बताये थे, ठीक है न, ठीक है, first aid क्या, उसके बाद आज हम, क्या पढ़ेंगे, environment and health, क्या पढ़ेंगे आज हम, environment and health, environment क्या होते है, वाता वरंड, क्या होते है, environment, वाता वरंड and health, और स्वस्थ, ठीक है, वाता वरंड और स्वस्थ, इसमें पढ़ेंगे हम, firstly हम पढ़ेंगे, sources of water supply, की पानी का supply कैसे हो रहा है, water pollution, क्या है, मतलब जो water pollution कैसे cause होता है, हम पढ़ेंगे, मतलब हवा के बारे में, noise pollution, light, soil waste, ठीक है, disposal control, medical entomaly, arthropod bond disease and their control, ठीक है, सब के पास labels है न, ठीक है, तो first, आप हमारा unit 5th start करती हूं, मैंने बता दिया है, आपको चारों unit के बारे में ने पढ़ाता, firstly, concept of health, second पढ़ा था हमने nutrition and health, ठीक है, ठीक है, ठार्थ हमारा demographic, फॉर्थ हमारा foster, आज fifth क्या है, हमारा environment and health, environment मतलब क्या होता है, वातावरण and स्वास्थ, ठीक है, वातावरण और हमारा स्वास्थ है, तो वातावरण में हमारी, अब एक सी, मैं normally post लेती हूँ, कि वातावरण में कौन-कौन से चीज़े include होती है, कौन-कौन से जुड़ी होती है, वातावरण में, बुश्रा ना जाब बताएंगी, आईशा, बोलो, वातावरण में क्याक्या जीजी जुड़ी होती है, हमारे, आईशा, आप सुन पा रही है, do you hear me, बोलिए, सिल्की वाइस आरी है मेरी, क्या होता है बटाएंवार्मेंट, यह रही हैं, हमारे, आप सुन आयए, एक्जेल कर रहे हैं, ठीक है, हमारे, एनवार्मेंट में क्या आता है, जितने भी हमारे, इंटर्नल, एक्टर्नल, लिविंग और नॉन लिविंग, ठीक है? हाँ बेटार ने ठीक है बटा, आप डॉन्ट वरी मैं आभी बोल रही हूँ, ठीक है? इतनी जल्दी परेशान मत हुए गरे हैं, हम आपके साथ हैं, ठीक है बटा? तो एंवार्मेंट क्या होता है? जितनी भी हमारी क्या है? इंटर्नल, एक्सटर्नल, लिविंग और नॉन लिविंग ठीक है, जितनी भी चाहिए चलती हो यह नहीं चलती हैं, ठीक है? इंटर्नल क्या है हमारे अंदर के बॉड़ी पार्ट हमारा दिल हुआ, हमारे गुर्दे होगे हमारे फेंफडे होगे होगे हावर, हार्ट, लंग्स and किडनीज, सभी तो काम करती हैं, काम कर रहे हैं थीक है? हमारे internal organs भी काम कर रहे हैं हमारे external organs भी काम कर रहे हैं ठीक है living things भी काम कर रहे हैं अपनी अपनी जंगा सभी क्या कर दिये हैं काम कर रहे हैं ठीक है समझ आ रहा है न अपनी अपनी जंगा अपनी अपनी जंगा अपनी अपनी जंगा सारी चीज क्या कर दिये वर्क कर रही है ह साथ न हमारे साथ साथ टाहे वह लिविंग ठींग टाहे वह ना लिविंग सै यह ना domest wizard लिविंग मतलग चालते फिर Everyday non haya ऑन लिविंग जो चालते नहीं हैं ठीकिए इंक्लिव्ट करती। जितने भी हमारे आसपास के एरिया है, Bread that Sut Walk sia tutorial। जिसमें सब क्या जूड़े हैं, internal, external जूड़े हैं, living जूड़े हैं, living जूड़े हैं, और non-living जूड़े हैं। इसा भी किसमें आते हैं, हमारे kolop में आते हैं। तो यह भी तो अपने वर्क कर रहा है अंदर कर रहा है ना कर रहा है ना सिलकी सिलकी हमारे जो अंदर के इंटर्नल ओर्गन्स है वर्क कर रहा है ना झाल तो जो हमारे इंटर्नल जो इंक्लिवड होते हैं इंटर्नल अन्वार्मेंट जो हमारे इंटर्नल क्या है इंटर्नल एंटर्नल एंवार्मेंट है वो क्या करते हैं इंक्लिवड करते हैं हमारे बोडी के अंदर के पाट्स छीक हैं किसने आइकन के अपना पणला मैं कॉपके रोपना है इंटेंड उन्वार्मेंट्स क्या करतें इंटेंल अन्वार्मेंट्स इंक्लूूष औल्टी शुट ज्ट वर्क इंसमें जात सब्सक्राइब धीछ आसे घर्रक्तिंट्स स्वेड़नसर क्या यह चोट से जो क्या मस्तित ठीक है, sorry, internal environment, ठीक है, उसके बाद जो in modern concept, तो जो external environment क्या है, वो includes होते हैं, क्या होते है, external environment includes not only water, air and soil that form our environment, but all include social and economic aspects, सिर्फ हवा, पानी और जो red humidity है, वोई क्या है, external environment नहीं है, ठीक है, internal environment मैंना आपको बता दिया है, क्या होता है, internal environment सिधार? बोलो सिधार्थ बताओ, वाट इस internal environment? शेता हम बताओ, अभी बता रही हो, हाँ, अभी बता रही हो, हाँ, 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 बता रही हो, हाँ, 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 बाँ, हाँ, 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 हाँ. हanie कि एक बॉल सकते हैं कि जितने भी हमारे टीशू was कर रहें वह क्या कर रहें ऊष्ट है हमारे इंटर्ण एन्वार्मेंट है external environment हमारा जो water हुआ हवा हुई ूती हुई यह हमारे external environment में count नहीं होते हैं यह तो होते है external environment लेकिन इसके इसके आलावव जो social और economic aspects हो रहे हैं हमारी life में वो भी किसमे count होते है external environment में ठीक है? external environment जैसे कि physical, chemical, biological social जितने भी components है, किसमें account होते है, external environment, ठीक है, जैसे कि physical में क्या आते है, physical environment में क्या देगा, these include water, physical environment में क्या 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 देगा, water, air, food, soil, season, climate, housing, facilities for disposal of excreta and other west product, जितने भी क्या है, physical environment में क्या क्या देगा, जितने पानी, हवा, खाना, मिटी, season, मतलब कि हर मौसम जो बदला, changes आ बनना, facilities हमारे लिए है, available, जितने वेस्ट material हमारा, food को हम चाहिए, वेस्ट कर रहे है, तो सब किसमें आता है, physical environment में, किसमें हमारा, external environment का part है, ठीक है, उसके बाद second होता है, chemical, chemical में क्या होता है, these include insecticides, ठीक है, इसने भी insecticides होते है, pesticides होते है, जितने fertilizer है, जितने fertilizer है, जितने production and chemical present in industrial waste, ठीक है, और जो chemical कहां present है, इतने भी industrial में, waste में present है, उसके वो सब किसमें count होता है, chemical environment में, और इसका part है, external का, ठीक है, क्या क्या आता है, chemical environment में, insecticides, pesticides, fertilizer, ठीक है, use in the production of agriculture, ठीक है, यह सब किसमें आते है, chemical में, अब आता है, biological, biological में क्या है, these include plants, biological में क्याते है, plants, animals, rodents, insects, जितने भी microorganism है, वो किसमें आते है, biological में, ठीक है, ना, उसके बाद हम बात करते है, social, social में क्या, these include society, social में क्याते है, इतने हमारे आसपास के society, ठीक है, culture हमारे कैसे है, customs, जैसे कि हमारे शादी हो रही है, या कुछी का कुछ बर्ट्रेशन हो र धरम, personal habits, हमारे जो personal habits है, income है, हमारे standard हमारे रहने का तरीका, standard of living, यह किसमें आते है, सब social में, तो इस तब क्या हुए चारो पार्ट, physical, chemical, biological, or social, इस चारो किसमें हुए हमारे external environment में, ठीक है, आया समाझ सिल्क है, ठीक है, ठीक है, अब नेक्स आते है, हमारे एक term आती, environmental sanitation, environmental sanitation क्या होता है, the control of environment factors in disease, ठीक है, causation is known as environmental sanitation, which means, the source of safeguarding health, ठीक है, हमारी health का safeguard की तरह एक वर करना, उसको क्या पोलता है, environmental sanitation, ठीक है, according to WHO, WHO के हिसाब से, the environmental sanitation is defined as, ठीक है, जो WHO है, world health organization है, उनके हिसाब से, जो environmental sanitation है, वो कैसे define करी गई है, तो देखे, the control of all those factors in man's physical environment, which exercise or may exercise the deteriorate effect on its physical department, health and survival, हमारे रहने के तरीका, ठीक है, कैसे हम अपनी health को रख रहे हैं, कैसे हम जी रहे हैं, ठीक है, तो यह सब किसमें आता है, environmental sanitation, according to WHO, WHO, हुए है, ठीक है, इटम environmental sanitation is now replaced, जो term environmental sanitation है, वो क्या होगे, रेप्लेस हो चुकी है, with environmental health, environmental health के साथ, ठीक है, जो की important component है हमारी community health के लिए, ठीक है न, environmental sanitation term समझ आई वेटा, कर रही हूं जो environmental sanitation है तो the control of environmental factors in disease position is known as environmental sanitation which means the science of safeguarding health environmental sanitation क्या होता है science of safeguarding health मतलब कि हमारी health को बिलकुर safeguard की तरह रखना ठीक है लेकिन according to WHO WHO के हिसाब से क्या होता है environmental sanitation कि जितने भी factors हो रहे हमारे physical environment में ठीक है तो वह क्या करेंगे ऐसा effect करेंगे हमारे physical development पे और हमारी health और survival पे ठीक है लेकिन तो term environmental sanitation अब वो किसमें replace हो चुछी है environmental health में ठीक है environmental health और community health जो किसका component है हमारा community health का ठीक है अब आया समय silky ठीक है तो environmental sanitation किसमें replace हुआ है environmental health में किसका component है वो community health का जो term याद रखना ठीक है environmental sanitation किसमें replace हुआ है हमा अरे भाई नहीं श्वेता अइन्वार्मेंटल health में ठीक है ठीक है community health का एक word में एक line में याद रखना कि environmental sanitation किसे बोलते हैं किसे बोलते science of safeguarding health ठीक है the science of safeguarding health इसको line को learn लगना ठीक है उसके बाद मैंने बता दिया है कि environmental sanitation है वो किसमें replace हो चुका environmental health में हो चुका और किसका component होता है community health का अब हम पढ़ेंगे environmental health होती क्या है environmental health environmental pollution is a major reason which causes harmful effects on man's health and leads to so many diseases the environmental pollution occurs when through pollution of water air and soil unhygienic disposal of human excreta and refuse insects and avoidance ठीक है तो environmental pollution क्या है major एक सबसे बड़ा क्या है reason है जो कि हमारी health पर कुछ क्या करते है harmful effect cause करता है ठीक है जिससे हमें क्या हो सकती है बहुत सारे बिमारिया हो सकती है which cause many disease जो क्या करता है हमारी हमें क्या कर सकते है बहुतारी बिमारियों को cause कर सकता है ठीक है जैसे कि environmental pollution अगर हमारे environmental में pollution आ जाए ठीक है तो वह क्या करता है when through pollution of water जैसे कि water pollution हो जाए पिएंगे हम यूजर फटिलाइजर होता है उससे हमें क्या हो जाएंगे क्या हो जाएंगे डिजीज कोज हो जाएंगे बिमारी हो सकती है ठीक है unhygienic disposal होता है human excreta का जो क्या refuse कर सकता है इंसेक्ट और रोडेंट्स को ठीक है पूर हाउसिंग फैसलिटीट अगर हमारे पास रहने के लिए धर धर नहीं दर्वाजा नहीं है खिड़की नहीं है यह कुछी प्राब्लम नहीं तो भी हमारी है पर क्या करेगा पूर सेनिटेशन करेगा ठीक है वाद इंडियामे में कहां एक सेफगारडिंग्ग वाट टर इस प्रोड़ है अगर इंड्मे अगर मैं रोड़ न आज सेफ़ पानी दिया जा जाए तो वह किस बिल्रवारत में ऐड़नियीस वoduस्त रहें थीकों अगर चैना अगर उसकता है भारत में इंड आ मैं पानिकी जो थाल कैने पानी अच्छा में में परजान करतों हम क्या रहेंगे स्वेस्त रहेंगे भोसारे जातनी बीमारी तोय कर रहेंगे हम दूर रहेंगे ठीक है ज्यादा तर बिमारे किसे फैलती है, पाने से फैलती है, ठेक है समझाया चिलकी, श्वेता, हैमा, आईशा, और वाइस, आपको सबको समझाया है बैटा, यहां ठेक है, तो बैने बताया, आपको इन्वार्मेंट क्या होता है, क्या इन्वार्मेंटर सेनिटेशन होती है, इन्वार्मेंट के फैक्टर्स क्या-क्या होते है, फिजिकल फैक्टर्स होते हैं, और क्या होते हैं, इंटर्नल फैक्टर्स होते हैं, और external होतें इंटर्नल में बद क्या होते हैं Tissues और क्या आते हैं Body organs आते हैं external में क्या थे Physical factors, Chemical, biological और Social आते हैं इन में कौन-कौन आता है निवे आपको explain कर चुकी हूँ उसके बाद environmental sanitation क्या होता है, environmental health क्या होता है इब मैं आपको बता दिया है, ठीक है अब क्या पढ़ेंगे हैं water तो पानी क्या जरूरी होता है जैसे हमें हवा जरूरी होती है जीने के लिए वैसे हमें जीने के लिए पानी भी क्या होता है जरूरी होता है जीने के लिए अगर हमारे पास अदर गटाई बिना एर के रहें तो हम क्या करें मर जैंगे हम्हां सब्सक्राइब हो सकती है तो ऐसे अगर हम पानी नहीं पीएंगा खाने पीना रह सकते हैं लेकिन पानी बिना नहीं रह सकते हैं, तो air के बाद, हवा के बाद हमें पानी ही है, जो हमें यह लिए क्या होता है, एसेंशल होता है, ठीक है, तो water is essential for life next to air, ठीक है, हवा के बाद हमें पानी ही, क्या होता है, एसेंशल होता है हमें जीने के लिए, विदाउट वाज़र देर वूल्ड विन नो लाइब इना पानी के हमारी क्या है कोई जिंदगी नहीं है ठीक है डिव तो इस रिजन इन अडली टाइम मैं है यह एड़ तो पहले टाइम में का होती थी इंशान के अंदा इसनी टेंडनेंसी होती थी कि वह अपने घर क्या करे पानी के आसपास ही अपना घर बनाएं ठीक है जैसे कि नियर रिवर्स लेग्स इस्प्रिंग सक्सेक्टर बट नावडेश वेर न्यू कोलोनी आ डेवलेट लेकिन आश्कल क्या हो कि नहीं कोलोनी इस डेवलेट हो गई है प्रोविजन आप सेफ द्रिंकिंग वाटर इसमे इस डेवलेट लेकिन इंडिया में ठीक है रूल पॉपिलेशन रूल मतलब क्या होता है रूलर अरिया अर्बन अरिया शहर ठीक है तो लेकिन अभी भी रूलर अरिया अजम भारत में कुछ गाउं ऐसे हैं जहां पानी सेफ द्रिंकिंग वाटर प्रोवाइट नहीं किया ज लॉक एडिया जो लोग क्या करें वीचारी स्ध्री में रह रह रहे हैं ये गौह में रह रहे हैं अरुन कोुष्ट्री परचायर तो उसकती है कि यूज़ ऑफ वाटर का यूज़ होता है लेकिन इसलेश कर रहे हूं कि आज बॉड़ी कंटेंग अबाउट टू थर्स ऑव वोटर हमारी बॉड़ी में कितना पानी होता है टू थर्स ऑफ वोटर ठीक है ब्लड गंटन सेवंटीना परसेंट ब्लेड में कितन कितना होता है 80% and bones above 10% of water लेकिन हट्डिया में कितना होता है 10% ठीक है blood content blood में कितना होता है खून में 79% sorry brain में 80% and bones हमारी इतनी भी हट्डिया में कितना होता है 10% ठीक है hence water is an infant part of body it is required to perform the following function या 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 है ठीक है तो जो हमारी ब्लड में कितना परसेंट हो क्या होता है water 79% brain में कितना होता है 80% हमारी bones हट्डियों में कितना होता है 10% water ठीक है तो हमारी जो पाटर की water की जो requirement है फैनी की requirement है वह क्या क्या है हल्ब करती है हमारी बाटि में उसको हमें हमारी बाडी में तर्फकरता है एलेक्रिलाइइटव्ण वड्यंस क्या करता हैèn करता है ठीके वज़ेंश अमारी नर्फ हैं चोटी चोटी नशे हैं उनको क्या करता है। Кणड़करने में क्या करता है। मदद करता है। it has it maintains the fluidity of blood lymph and all secretions ठीक है यह क्या करता है maintain करके रखता है हमारी जो खून में क्या है fluid like है ना चिपची बाहट है उसको maintain करके रखता है हमारे खून में लिंफ में और जितने भी सिक्रेशन है उससे में चिपची हार्ट ना चिपची बाहट है जो खून में लिंफ करके रखता है ठीक है इत मैंटेंडेशन है अध्यक्त आ पर्डियर कर दिस्टीबीटर उफ बाडी हीड थीक है हमारी बोडी का टेमप्रेशर में टेन करके रखता है और यह से कैसे एक्ट करता है जैसे कि मार्य बोडी में कि आरी है मुझे तो आरी हैं आपके वाद सिल्कें आपको आरी है वह दो सेकिंड के लिए पता नहीं यह हो रहता है नेट वकी शूज हो रहते हैं ठीक है हाँ बेटा इट है इस एक्सक्रीशन और वेस्ट प्रोड़क्स फ्रॉम दा बॉड़ी और जो पानी है वह किसमें हैं हमारी बॉड़ी में क्या करता है है पाश IPS करता है हमारा वेस्ट प्रोडक्ट करत करने के लिए हमारी ङुरीण युद्रीण जाहते हमारी बटी का जितना भी उन्त्य सिस्टम कि क्या कրता है सफ्कू करते हैं तो एक्सक्रिशन में भी क्या माता है अ drastic कर देता है मतल derecho तो करता है है将 जासे हमने उरी ना तो हमारी भाड़ी जीतने वेस्ट मेटीरियल है जैसे हमने वहाद मतदम है पॉई इतने में ममिट हो गया हाम पानी कितने को वर यूँद करते हैं बताव silky uses of water yes very good hmm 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 maintain करता है उनमें चिप्चेपाहट कर जो होती है न प्रेजेंट उसको maintain करके रखता है ठीक है हां तो ठीक आपार्ट प्रम बोड़ी नेट्स हां एक्सक्रेशन मतलब क्या होता है हुआ है ठीक है रिमुवल ऑफ वेस्ट मेटियल फ्रम आवर बॉड़ी हमारी बॉड़ी से क्या होना वेस्ट मेटियल कर निकलना फ्रो यॉरीन उसको हम क्या बोलते हैं क्लें प्रचित्त तुंज इसमें भी हल्प करता है कि कर्द्रो FC ने प्रॉड़ी सब्सेольш प्रो क्या रिक कर दोटोब यॉज की मतलब नत्याने करेंद n नहाने की लिए यह काम आता है उसके बाद पबलिक परने के लिए काम आता है कि फॉप्लिक पॉल में काम आता है और पायर फैटिंग के लिए वोटा नेसेसरी होता है हूँ थीक है उसके पाद इंडरेस्ट्रियल परपज में काम आता है, इंडरेस्ट्रियल परपज में कैसे काम आता है, all types of industries require water for one purpose of the other, फिक है इतने भी companies है जितने भी industries है क्या करती है उनको water की requirement होती है, ठीक है? कि क्लास के चौ time already क्लास में अद्तित्या था आप माँ तुन कोई ताइम तकके छास के बारहे था थी ना किति लेट इस्ठी działष्पार में आप तो डेली आप से लास क्लास में भी आप नीकर बोलगे मिर भण हैज उसमांट तो उसमें भी काम आता है उसके ऐरी कल्चुर सब्सक्राइए है फिर मbalance ler ट्रीपंटो मेंए अधियर में इसदार कि पाने चाहिए थी के बौट रिक आए इस और सुन्सलाल थी the water requirement depends on type of industry similarly different types of agriculture crop need varying amounts of water for public place use and daily supply 2-4 notre pet hunting should be 40-40 sources of water surface water surface water artificial lakes बने उसमें रिवर्स, कैनल, स्ट्रीम, पॉंट्स, टैंक्स, ठीक है? यह भी क्या है? सोर्से वाटर का, थाद है हमारा ग्राउंड वाटर यह देट इस वैल इस प्रिंग्स, ठीक है? तो इन में से में क्या मिलता है? पानी मिलता है, आज आम इतना ही पड़ेंगे ठीक है ना क्लियर है सबको? क्या हो, अभी एक्स्प्लेइन करो तो वाटर क्या होता है? अजे आप करो एक्स्प्लेइन वाट इस वाटर? क्या होता है पानी? वोलो वोलो छिल्कें आप मतात आपनी क्या होता है? Choon जो वोड़ वीजर झाल झाल विएोति विए भूशनी विए... कि एी निए।।। इस से यह।। इंड रिए।।। वेरी गुट।।। वेरी गुट। बिटन।। ब्लड, ग्लड, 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 कोकिंग बात ही हैं ठीक है? है, थीक है, थीक है? ठीक है, वेरी गुड, हाँ, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, ऐसा लगता है कि बहुत दिहान से सुनती है, शिल्की मेरी बात को फोलो करती है, आप श्वेता बताओ, what is the environment? उकराइब आप श्वेता है, चैश है, अपस रिए हम और थीर साथिन आप, कि अन्युड आप श्वेता है, बात बातर रिए होज आप, कि गुड सकते मेरी झाये, तिवां, कि तू बड़कान के अपते हैं, आपे हम टिए हम रूँये अडिए कि ₹छनू कूको खाबर्नर का वेरी गुड इंसेक्टिसाइट पेस्टिसाइड बिटा नहीं तो बिटाइट पेस्टिसाइड बिटाइट ऐसे घर यहां सब्सक्राइट कि से अदे घऱ्ीड बाने और गोर। इड कि अधकींश के तुमें वा पानी चल रहा है तो वैसे हमारी बाड़ी करें इंदर बस्क्राइजल उस इंदर भॉरिक्सिंथ तो हमारे किडनी डैमेज हो जाएगी हार्ट फेल हार्ट काम करना बंद गर तो हार्ट फेल हो जाएगा ठीक है त्रीस आप इसे बहुत अच्छा बता है वैरी गुड वैरी गुड दोनों के लिए शिल्की और शोयता गुड बाकी बाइज दो कोई मतला भी नहीं कुछ कभी साथ जै कि मैंने क्या पदाया या ने बढ़ाका शिर्फपर आटेंदेंस के लिए आते हो के क्लास में है विल्कुल बहुत मैं एक एक वर्ड आपको सम्झाती हूं हिंदी बताथि में बंगलिस इंगलिस हैं फाकि हंप्दुिष में फाने यसे बोलते हैं मोटर बोलते हैं गलते हैं औरभाटा वरेंट हों क्या पंलते हैं स्वस्त्र हां थिक है सो हिंदी dival लिए इंगलिस में आजाओ और एंगलिस वायलों को फोड़ी अगर प्रब्लम हो हुए ना में थोड़ा फॉड़ा फास प्राइश बोलती हों कि एक तो नेट वक की प्रमलमम और थोड़ा जल्दी जल्दी में बोलना पड़ता है कि कही नेटवर्क ना चले जाएं क्लास में ठीक है इसलिए फास्ट फास्ट थोड़ा तेज बोलती हूं कि आया है ना सबको समझ टैने डाउट एनिक्वेरीज ठीक है तो आब हम नेच्ट आपका पढ़ेंगे अभी अंकी ता मैं का जो लेक्चर मतलब चलो फिर बात में बात करेंगे इस बारे में ठीक है तो आप सबको क्या पढ़के आना पवाइज आप भी के इन्वार्मेंट क्या होता है क्या है है होती है क्या वातवरन होता है क्या स्वास्ती होता है ठीक है क्या इसके यूज होते है क्या इसके परपस में यूज होता है कैसे कैसे होता है क्या इसकी अब हम पढ़ेंगे कल को क्या पढ़ेंगे हम रेन, र-A-I-N, रेन, बारिज, ठीक है? अट्रेंडेंस मैं लगा दूँगे और नोट्स मैं आपको सेंड कर दूँगे आज किसी भी टाइम, ठीक है? तो don't worry, ठीक है, thank you class.